तू ही अब, तू ही तब, तू ही कल तक है, तू ही तो फलक है, तू ही तेरा लक है, है, है। इस पल में जियो, वक्त को जाने ना तो, अब दिल में जो आग है उसे बढ़ जाने दो। तेरी शान की पहचान हो, कुछ ऐसा कर दिखाना तेरा नाम लेगा ये जमाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना।
तो कैसे हो आप लोग सब? आज का विषय है कि लाइफ में कुछ प्लान करें या अनप्लान्ड रूप से चलने दें। प्लान करना चाहिए। आज का कार्यक्रम शुरू करने के पहले let's see हमने क्या पैकेज में इकट्ठा किया है कुछ।
समय इंसान को पीछे लौटने की इजाजत नहीं देता। ये जैसे जैसे आगे बढ़ता है वैसे ही अच्छी और बुरी यादों में बदल जाता है। ऐसे में सवाल है, क्या हम समय के साथ चलकर जीवन की नाकामियों को कामयाबी में बदल सकते हैं? ऐसा मुमकिन है अगर हम जीवन को प्लानिंग के साथ जिएं। कुछ लोगों का मानना है कि जीवन में प्लानिंग हो तो किसी भी परिस्थिति को बदला जा सकता है, जबकि कुछ लोग प्लानिंग के बजाय जिंदगी को उसकी रफ्तार के साथ जीना पसंद करते हैं। प्लानिंग हर इंसान के लिए एक पहेली की तरह होती है। कुछ लोग इस पहेली को सुलझा लेते हैं तो कुछ इस पहेली में उलझ कर रह जाते हैं। आज के विषय में इस पहेली से जुड़े आपके सवालों के जवाब देंगे और बताएंगे क्यों जीवन में सफल होने के लिए प्लानिंग जरूरी है।
लेकिन कई बार कई लोगों का ऐसा मानना है और शायद सही भी हो सकता है कि live life as it comes. तो प्रश्न चिन्ह तो खड़ा हो गया ना कि do we plan और do we take it as it comes. और बहुत से लोग हमें आसपास नज़र आएंगे आपको, they take it life as it comes. हमने पिछले वीक भी किसी को सुना कि जी ना तो कोई मेहनत करने की ज़रूरत है और ना लक के ऊपर डिपेंड करने की ज़रूरत है, जैसा चलना है चलने दीजिए। तो आप क्या कहेंगे?
A successful person, when he plans with his main plan, he, uh, sets an alternative plan and, uh, he focuses on his main plan first and puts all his effort on the main plan, because failure of a plan always incurs some cost, be in times, uh, terms of time or monetary terms.
Sir, plan करना चाहिए पर अपने प्रेजेंट को भी जीना चाहिए।
अगर प्रेजेंट को आप फुलफिल अपने पैशन को फुल
प्लान करके अपने प्रेजेंट में जियो, उस प्लान को अचीव करने के लिए अपने प्रेजेंट में रह के मेहनत करते रहो।
यस सर। प्रेजेंट को Yes sir.
Very good.
Actually sir मेरे मानना है कि अ, जैसे हमको अ, पाँच साल बाद हमको क्या करना है, हमारा पहले से प्लान होना चाहिए कि हम पाँच साल बाद अपने आप को कहाँ नज़र, मतलब अपने आप को कहाँ स्टैंड बाय करते हैं। तो इसके लिए ये है कि आपको फ्यूचर का ना सोच के हुए और पास्ट का जो पास्ट में जो भी अनवांटेड या टेंशन्स रही होगी उसको ना सोच के हुए आप प्रेजेंट पे फोकस रखो, आपका फोकस और टारगेट आप अपना सेट करो और जो आपका टाइम ड्यूरेशन है, जैसे आपने सेट कर लिया कि पाँच साल बाद मैं अपने आप को यहाँ देखता हूँ, अगर वो अचीव हो जाता है तो वेल एंड गुड, वो भी सेटिस्फाई रहेगा और उसको इतनी ज़्यादा टेंशन भी नहीं रहेगी। पर अगर वो इस चीज़ को अचीव नहीं कर पाता तो उसको do not be let let down कि मेरे से नहीं हुआ तो वो नेक्स्ट टाइम वो अचीव करे, पर एक रेंज रखे कि पाँच साल या छः साल तक मेरे को वो चीज़ अचीव करनी है और उसको फिर अचीव कर सकते हैं। तो चिंता चिंता ना करके चिंतन करो, वो ज़्यादा बेटर है।
बिल्कुल ठीक बात है, वेरी गुड, Very good.
मेरी मतलब एक प्रॉब्लम है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मतलब कोई लंबा प्लान है जैसे ज़िंदगी के बारे में, चलो वो तो आदमी सक्सेस कर लेता है, काम करता है, मेहनत करता है, मिल जाता है। तंग करते ये रोज़ के छोटे छोटे प्लान, मतलब कल जाके ये करना है, और वो जो प्लान होता है वो हो नहीं पाता, छोटा प्लान है जो वो हो जाता है सर। मतलब मतलब सर जो छोटे प्लान है, क्या वो प्लान करने चाहिए या नहीं करने चाहिए?
<laughs> देखो, जब एक फर्क है, एक होता है एक्शन, एक है एक्टिविटी। एक्शन और एक्टिविटी में दोनों में अंतर, ये आपको समझना जरूरी है। सुबह हम उठते हैं, उठ के हम अपना शौचालय जाते हैं, सब कुछ करते हैं, नाश्ता करते हैं, सब कुछ करते हैं, ये एक्टिविटीज हैं। एक्शन जो होगा वो एक्शन आप प्लान करके एक्ट करेंगे उसके ऊपर, उसको एक्शन कहेंगे। और एक्शन के बिना लाइफ में कहीं पहुँच नहीं पाओगे। और एक्शन कब करोगे? जब आप प्लानिंग करोगे, कुछ ना कुछ सोचोगे। लेकिन एक्शन करना प्रेजेंट में रह के करना, जिस समय आप एक्ट कर रहे हो, जो काम कर रहे हो, जैसे अभी आप आज यहाँ सब पढ़ाई करने के लिए आए हो, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा आपका, क्यों नहीं मन लग रहा? क्या क्या चीजें मन में आती हैं? अब देखिए, मैंने तो कुछ कहा नहीं, आप पहले ही हंस रहे हो खुद ही। हाँ, उस वक्त दिमाग या तो बॉयफ्रेंड में लग रहा है, कहीं गर्लफ्रेंड में लग रहा है।
क्योंकि वो आपका दिमाग फ्यूचर में चला गया कि मुझे अभी शाम को ये करना है, अभी थोड़ी देर बाद दोस्तों से मिलके गपशप करना है, कुछ भी करना है। आपका जैसे दिमाग उस पे चला गया, आपका ध्यान पढ़ाई में ख़त्म हो गया, प्रेजेंट से हटके फ्यूचर में चले गए, तो आपका एक्शन नहीं होगा ठीक से, डायनेमिक नहीं होगा, पढ़ाई ठीक से नहीं होगी, रट्टा लगाना पड़ेगा। अब आप में से बहुत से लोग होंगे जो एक बार पढ़ लेते हैं, उनको वो चीज़ें याद रहती हैं पाँच साल, दस साल, बीस साल। ऐसा होता है कि नहीं? और बहुत से लोग आप में से और ऐसे बैठे होंगे जो यार मैं तो दस बार पढ़ लिया था, फिर दिमाग में घुसता ही नहीं, क्योंकि आपका दिमाग नहीं है उसके अंदर उस समय में, आप उसके विषय में नहीं सोच रहे हो, आप कहीं और सोच रहे हो, इसलिए आपको उसका रट्टा लगाना पड़ता है, उसको बार बार पढ़ना पड़ता है, फिर भी वो याद नहीं होता।
सर, जैसे कि हम सब जानते हैं कि सक्सेस मिलती है डायरेक्शनल हार्डवर्क से, एंड I think direction भी हमें तब मिलेगा जब हमारी स्पेसिफिक प्लानिंग हो। So it is very important to plan in life. हमें अपने एम तक पहुँचने के लिए छोटे-छोटे प्लान्स बनाने चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना प्लान के हम कुछ भी नहीं अचीव कर सकते हैं।
सर प्लान तो बनाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है सर, हम प्लान के थ्रू अपनी एक ड्रीम्स दुनिया बना लेते हैं, उसे सपनों की। बाई चांस कोई स्टूडेंट होता है सर, तो ये सोचता है कि 96% लेने हैं, आज के टाइम News में भी आती सर, सुसाइड हो जाती है। तो 96 के थ्रू मतलब वो ये सोचने लग जाता है मेरा बढ़िया यूनिवर्सिटी में एडमिशन होएगा, फिर मैं ये करूँगा, मतलब वो करूँगा, और उसके हाँ यस सर, तो मतलब नहीं कर पाता, लेकिन वो फिर बाद में सुसाइड कर लेते हैं सर।
शेख चिल्ली वाली कहानी जैसे बनती है। हाँ,
इस वे से हम प्लानिंग तो बनाते, तो फ्यूचर की नहीं सोचनी चाहिए सर, हमें प्रेजेंट में ही अपना 100% देना चाहिए, ना ही फ्यूचर के बारे में सोचना चाहिए और ना ही पास्ट के बारे में सर।
वेरी गुड।
सर सच्चा और झूठा आशावादी कौन होता है सर? एक तो खुद ही अपना खुद का क्रिएट कर लेता है सर कि मैं ऐसे कर लूँगा वैसे कर लूँगा, लेकिन लास्ट में कुछ नहीं हो पाता। तो माइंड में दोनों चीज़ें आती है सर। एक बार सोच लेते हैं कि हम सच्चे हैं, खुद सोचते रहते हैं और लास्ट में वो हो नहीं पाता सर।
नहीं, फिर आप ईमानदार नहीं हो अपने बारे में। जब आपको पता है कि मैं ये जो सोच रहा हूं ये मेरे साथ मैं कर नहीं पाऊंगा या मैं नहीं कर सकता हूं, फिर भी आप उसके कैसल बुनने लगते हो, ख्वाब बुनने लगते हो, वो एक झूठा आशावादी कहना चाहिए। और सच्चा आशावादी वही होगा जो कहेगा कि मुझे ये करना है तो करना है। डिटर्मिनेशन अगर होगी तो आप सच्चे आशावादी हो।
और डिटर्मिनेशन नहीं है तो आप कितने भी आशावादी बन जाएं, कितने कैसल बना लें, कितने प्लान बना लें, वो अचीव नहीं कर पाएंगे।
I think uh, we must plan to achieve a goal, and but firstly we should plan some short-term goals to reach a long-term goal.
Very good, very good, good, good answer, good से गुड प्लान। जब मैंने अपनी लाइफ में बिजनेस शुरू किया सत्रह साल की उम्र में, उस दिन मेरा एक लक्ष्य था, और मेरा लक्ष्य क्या था कि मुझे मेरे परिवार का चार लाख रुपए का कर्जा उतारना है। इससे आगे मेरा लक्ष्य नहीं था। जब वो, वो लक्ष्य पूरा हो गया तब हमने दूसरा लक्ष्य तय किया। जब उस पर पहुंच गए तो तीसरा तय किया, उस पर पहुंच गए तो चौथा तय किया। तो ये लक्ष्य जो है, प्लानिंग जो है, this is a moving target, it keeps moving. As you achieve you need to put your next target.
Sir according to me planning जो है मतलब फ्यूचर के लिए करनी चाहिए। कुछ एक प्लानिंग में सक्सेस मिलती है, कुछ एक प्लानिंग में सक्सेस नहीं मिलती है। तो सर जो प्लानिंग में सक्सेस मिलती है उसे तो हमारी थिंकिंग जो है पॉजिटिव बनी रहती है, लेकिन जिस प्लानिंग में सक्सेस नहीं मिलती उसके अकॉर्डिंग हमारी जो थिंकिंग है वो नेगेटिव हो जाती है और उस अकॉर्डिंग की जो थिंकिंग है, प्लानिंग है, उसके बारे में हम फ्यूचर में सोचने से कुछ घबराते हैं सर। इसके लिए हम कुछ क्या करें सर?
वो इसलिए होता है कि आपने फेल्योर को एक्सेप्ट कर लिया। मैं बार-बार कहता हूं कि फेल्योर एक्सेप्ट नहीं करें। जब तक फेल्योर एक्सेप्ट नहीं करें, फेल्योर कहां है? There is no failure until you accept it.
Sir बहुत बार क्या होता है, हम लोग प्लान करते हैं स्टूडेंट लाइफ में और उसके अकॉर्डिंग वर्क भी करते हैं, स्टिल हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते, शायद हम पूरा एफर्ट नहीं डालते या कुछ भी। लेकिन आ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्लान भी नहीं करते बट फिर भी उनको लक के अकॉर्डिंग कह लो या कुछ भी, उनको अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। तो उस वक्त हमारे अंदर बहुत ज़्यादा ग्रजेस पैदा हो जाते हैं कि हम प्लान नहीं करेंगे या कुछ भी।
नहीं, ऐसा मैं नहीं मानता हूं। जो आदमी बड़ी थोड़ी मेहनत से कामयाबी हासिल कर लेता है, उसमें आप अंतर देखोगे। He is living in the present and acting. आपका मेहनत पूरा रंग नहीं लाती क्योंकि आपका दिमाग कहीं कहीं वेवर करता रहता है, कहीं घूमता रहता है, कहीं पास्ट में, कहीं फ्यूचर में। तब आप अपनी मेहनत करते हो, फिर वापस लाते हो, फिर दिमाग में फिर मेहनत करते हो, लेकिन आपका एक्शन डायनामिक नहीं हो सकता। अगर आपका पूरा कंसंट्रेशन करंट मूवमेंट पे है, अभी हम बात कर रहे हैं, यहाँ कुछ लोग सुन रहे हैं, कुछ ऐसे भी होंगे इस बड़े हॉल में, हज़ार लोग से ज़्यादा, बारह सौ लोग बैठे हो आप लोग, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनका दिमाग चल रहा है यार ये कभी ख़त्म हो जल्दी से तो भागें, अभी जाना है यार, लंच करना है। कोई कुछ सोचेगा। जैसे ही आपका दिमाग उधर कहीं चला गया, मैं चाहे कुछ भी अच्छी बात बोलता रहूं, कुछ रहूं, आपके पास आएगी नहीं वो। You will not even receive that.
So living in present is very important. अच्छा, मैं पहले प्रश्न और लूं, इससे पहले एक छोटा सा ब्रेक।
एक महिला गुजरात की जो सिर्फ एक शब्द बोलती थी, बुहारी, उस बुहारी को नेट पे सर्च करके मैं 60 गांव घूमकर उस महिला को वहां छोड़कर आई। और जब वो महिला मिली तो आप देखिए, इतने बड़े परिवार की महिला जिसकी 3 लड़कियां, 3 जमाई और 5 नवासी, एक नवासा, 23 साल का एक, अ, बेटा, और वो महिला पिछले 6 महीने से, और उन्होंने सोच लिया कि वो मर चुकी है।
Welcome back. सो जैसे हम पहले बात कर चुके कि पहले छोटा लक्ष्य तय करो, छोटी प्लानिंग करो, उसके बाद आगे बढ़ो, और उस प्लान को अचीव करने की कला भी हमको सीखना चाहिए। और ऐसे ही मैं आपको एक शख्स से आज मिलाना चाहूँगा। हमारे शो में वीना रानी जी हैं, director Verma news agency. Let's put our hands together to welcome her on the stage. आपका स्वागत है वीना जी इस स्टेज के ऊपर। चलिए देखते हैं वीना जी के बारे में हमारी टीम ने क्या कुछ इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है।
जिद कुछ नया करने की, बदलाव लाने की। हमारे देश में न जाने कितने ऐसे बदनसीब हैं जो अपने परिवार से बिछड़ गए, लेकिन फिर उनसे कभी मिल नहीं पाए। कुछ ऐसी ही बिछड़ी महिलाओं को उनके परिवार वालों से मिलवाने का जरिया बन रही हैं हिसार, हरियाणा की रहने वाली वीना रानी। आप एक News एजेंसी में डायरेक्टर हैं। अपनी कमाई का ज्यादातर हिस्सा आप जरूरतमंद महिलाओं को ढूंढने और उन्हें उनके घर तक पहुंचाने पर खर्च करती हैं।
इस तरह की महिलाएं जब भी कहीं होती हैं, कोई मुझे बता देता है या मैं उनको देखती हूँ, तो उन महिलाओं को अपने पास बुलाकर और उनके सारा समझ कर कि उनको किस तरह से मेरी ज़रूरत है, उस ज़रूरत के अनुसार अपने कार्य को शुरू कर देती हूँ।
इस मुहिम की शुरुआत करीब 15 साल पहले हुई। तब आपको अपने परिवार और समाज को समझाने के लिए संघर्ष करना पड़ा, लेकिन आपने हार नहीं मानी।
भावनात्मक रूप से मेरे को चाहे पशुओं, पक्षियों या व्यक्ति हों, कोई भी, उनके प्रति बहुत ही संवेदना रही है और शायद उसी का ये रूप है जो निकल कर आया, जो मैं इस कार्य में जो है मैंने उसको लगाया, उस ऊर्जा को।
ये आपकी जिद और कभी हार ना मानने का जज्बा ही है कि आप अब तक कई महिलाओं को उनके परिवार वालों से मिलवा चुकी हैं।
आप न सिर्फ उन्हें पनाह देती हैं, बल्कि उनकी देखभाल का खर्च भी उठाती हैं। आज आप हरियाणा के साथ-साथ कई दूसरे राज्यों में भी ऐसी महिलाओं का सहारा बन रही हैं। आपको इस सराहनीय प्रयास के लिए कई बार सम्मानित भी किया गया है। वीना रानी, आज आप उन सभी लोगों के लिए एक प्रेरणा हैं जो समाज में कुछ बदलाव लाने का सपना देखते हैं।
तो वीना जी, ये आपको लोगों की सेवा करने का, गरीबों की मदद करने का, ये क्या बचपन से ही आपको मन में था या जब आप कुछ कामयाब आगे बढ़ी तो तब उसके बाद मन में आया?
देखिए, कुछ भावनाएँ होती हैं जिनको हम सब में ही हैं, पर किस, किसी की भावनाएँ अपना आकार लेती हैं, किसी की नहीं। और कुछ लोग आपाधापी में उन भावनाओं को दरकिनार करके अपने रोज़मर्रा के कामों में लग जाते हैं। पर मुझे जहाँ तक मुझे लगता है कि ये भावनाएँ मेरी बचपन से ही थी और इसका प्रस्फुटन जो है वो धीमे धीमे होता रहा और जिसकी परिणति हुई ये इस कार्य को लेकर। और मैंने इस काम को जब भी करने की बात की तो शायद लोगों ने उस तरह नहीं लिया जिस तरह मैं ले रही थी, पर मुझे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं थी कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, क्योंकि लोगों का कहना था जैसा है हमारे समाज का कि कोई महिला है तो वो अपना पढ़े लिखे शादी करे, पर उस तरफ मेरा बिल्कुल भी ध्यान नहीं था और मुझे लगता था कि मैं समाज के लिए क्या करूं। उसी में करने के लिए मुझे लगा कि ये मेरा जो काम है, जहाँ मैं वर्मा न्यू एजेंसी ये रेलवे रोड पर है, शायद ये एक संयोगवश है कि वहाँ रेलवे स्टेशन पर बहुत सारे लोग आते जाते हैं और वहाँ पर इस तरह की महिलाएं भी गाय बगाए दिखाई देती रहती हैं और कुछ लोग भी मुझे बताते हैं कि वहाँ पर इस तरह की महिलाएं और मेरे पास भेजते हैं। और इस सबसे ये हुआ कि महिलाएं मेरे पास आने लगी और इस तरह विक्षिप्त और फटे हाल और उनका, उनको खुद भी कुछ होश नहीं, लाचार महिलाएं जिन्हें मैंने अपने पास रखा, उनको पास में रखा, उनकी हर तरह की सहायता की, उनकी देखभाल की बिना किसी की मदद से। इसमें परिवार की भी मदद नहीं थी, समाज की भी मदद नहीं थी, सिर्फ मेरा ये सोचना था कि ये महिलाएं तो खुद पहुंचेंगी नहीं कि उन्हें क्या चाहिए और मुझे ही इन तक पहुंचना है। और
तो उनको उनको जब आप रखती हैं तो कितना समय लगभग आप अपने पास रखती हैं उनको, और कितने समय में क्या वो कुछ ठीक होती हैं, उनको इलाज भी कराती हैं, क्या करती हैं? ये महिलाएं ऐसी भी हो सकती हैं जो सेक्सुअली एक्सप्लॉयटेड भी हों, मेंटली रिटार्डेड भी हों, अपने परिवार के द्वारा दुत्कारी गई हों, छोड़ दी गई हों, घर से निकाल दी गई हों।
जितनी भी महिलाएं आई हैं उसमें बहुत सारी महिलाएं तो ऐसी थी कि होश में तो थी पर फुसला कर लाई गई थी, जो भटक गई थी उनको महीने दो महीने में बीस दिन में घर भेज दिया मैंने। पर कुछ महिलाएं ऐसी थी जिनको अपने कपड़े तक का होश नहीं था और वो ऐसे ही सड़कों पे भटक रही थी, जिसको मैं घर पर लाई और उनको वहाँ देखभाल करके उनको पहले सबसे पहला काम तो यही था कि वो विश्वास करें मुझ पर, और उनको अपने साथ रखा, उनका इलाज सेवा शुश्रूषा सब मैंने की।
जी।
और मेरे को ज़्यादातर चार महीने पाँच महीने नौ महीने तक भी महिला को मैंने रखा है, महिलाओं को जो बिल्कुल ठीक हुई हैं तब मैंने उन्हें घर भेजा है। और घर को भेजने के लिए भी इतना आसान नहीं था। एक महिला गुजरात की जो सिर्फ एक शब्द बोलती थी, बुहारी, उस बुहारी को नेट पे सर्च करके मैं साठ गांव घूम कर उस महिला को दो दिन का सफ़र करके फिर आगे का आठ घंटे का फिर सफ़र, उसके बाद फिर आठ घंटे का सफ़र, उस महिला को वहाँ छोड़ कर आई।
हम्म। तो उसके लफ्ज से आपको पता लगा कि वो कहाँ की हो सकती है, गुजरात की या कहाँ की हो सकती है?
सभी चीज़ें एक सुखद संयोग है मेरे साथ कि मैं जहाँ पर बैठी हूँ वो वहाँ पर कलाकार, पत्रकार, कहानीकार सभी जो है मुझसे जुड़े भी हुए हैं, मैं भी उनसे जुड़ी हूँ पत्रिकाओं और पुस्तकों के माध्यम से, क्योंकि एक मेरा बहुत ही पवित्र प्रोफेशन है। तो उसी में मेरे को, मैं ऑथर से भी जुड़ी हूँ। गुजरात के एक ऑथर थे, उनसे मैंने फ़ोन किया और मैंने पूछा कि सर ये बुहारी कहाँ पर है? उन्होंने मुझे एक ही शब्द कहा कि ये बुहारी आईजी साहब से आप बात करो। जब मैंने आईजी साहब को सिर्फ एक फ़ोन करा, उन्होंने कहा कि वीना जी आपने छः महीने इस महिला को रखा है, ये आपका काम संस्थाओं पे गए सब पर भारी है और आप सिर्फ मुझे दो दिन का टाइम दो और मैं अभी आपके पास कांस्टेबल भेजता हूँ। और वो लोग उन्होंने भेजा दो दिन, और मैं फिर दो दिन का सफ़र करके गई उस महिला के साथ।
वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा।
छियासठ गांव में घूमी हूँ और छियासठ गांव में एक एक घर में जाके उसे दिखाया कि ये महिला आपके घर की तो नहीं है। और जब वो महिला मिली तो आप देखिए इतने बड़े परिवार की महिला जिसकी तीन लड़कियां, तीन जमाई और पांच नवासी, एक नवासा, तेईस साल का एक बेटा, और वो महिला पिछले छः महीने से, और उन्होंने सोच लिया कि वो मर चुकी है, पर मैंने उसे जब वहाँ पहुँचाया तो मेरे लिए बहुत सुखद और बहुत संतुष्टि भरा क्षण था।
ओहो, बहुत। क्या आपके किसके प्रश्न कुछ वीना जी से?
मैम आप जो भी कर रहे हैं वो बेहद ही सराहनीय कार्य हैं। सो मैम my question is कि आपको ये कार्य करने की प्रेरणा कहाँ से मिली? आपको इंस्पिरेशन आपके क्या रहे? क्या आपका पर्सनल कोई एक्सपीरियंस था या किसी को देखकर आप इंस्पायर हुए ये करने के लिए?
ये प्रेरणा ये सबके भीतर, हमारे भीतर, आपके भीतर भी ये भावनाएं हैं जो अलग-अलग दिशाओं में काम करती हैं। मेरी भावना इस तरह की थी कि लोगों को जरा सा भी कोई दुख या कोई परेशानी हो तो मैं कैसे कर सकती हूँ। मेरे पास खुद, मैं छोटा सा उदाहरण दूंगी अपने बारे में कि जब मेरे पास खुद सफ़र के वक्त बीस किलो तक भी सामान होता है, पर अगर कोई सामान उठा के जा रहा है तो मैं उसे कहती हूँ कि मुझे दे दो, मैं तुम्हारा सामान वहाँ तक पहुँचा देती हूँ।
तो ये हो सकता है कोई हम में से आप में से हो ये कहे कि हम कोई नौकर हैं या हम कोई कुली हैं। ये ऐसी भावनाएं जिनको आप गाय बगाए अगर व्यक्त करते हैं तो आपकी भी वो भावनाएं इसी तरह से व्यक्त हो जाती हैं।
Very good, very good. तो इनका कहना यह कि एम्पैथी, जो दूसरे के प्रति प्रेम, दूसरे के प्रति आ, कुछ सोच जो है वो हम सब में होती है, लेकिन कोई आदमी उसको उजागर कर पाता है, कुछ उसको क्रियान्वित कर पाता है, कोई नहीं कर पाता। तो ये अंतर है।
मैम, आपने अपने लेक्चर में ये कहा था, अपने तथ्य में ये बताया था कि आपने कभी किसी की नहीं सुनी जो आपके अंदर था, आपके भीतर था, आपने उसको प्लान किया, दूसरों के प्रति जो आपका प्रेम था आपने उसको व्यक्त किया अपने कर्म के माध्यम से।
इधर माइक।
तो आ, मेरा मानना ये है कि आज के टाइम पे जो भी यंगस्टर्स हैं या जो भी यूथ है, अगर वो बहरा मेंढक बन जाए, मतलब वो ना सुने। आज के टाइम पे अगर कोई बच्चा, अगर बच्चा सही काम कर रहा है पर मम्मी पापा कह रहे हैं कि नहीं ये गलत है, ये गलत है, तो क्या ये सही है कि उसको बहरा मेंढक ही बन जाना चाहिए या उनकी बात मान लेनी चाहिए?
आपका प्रश्न तो बड़ा अच्छा है पर थोड़ा जटिल भी है।
हाँ,
आपने ये कहा है कि बहरा मेंढक बन जाए। अगर आपको ये कॉन्फिडेंस है कि हम जो काम करें वो ठीक है, तो मुझे लगता है कि वो बनने में भी कोई बुराई नहीं है। अगर आप काम, आपको खुद को पता है कि आप ठीक हैं, अगर आपको ये बात पता है कि आप ठीक है तो फिर उसमें क्या है।
वेरी गुड,
आप जब मेरे साथ भी लोगों का था, मुझे लोग कहते रहे कि आप शादी करो। इवन मैं सरकारी संस्थाओं में जाकर जब वहाँ काम देखती थी लोगों का, तो लोग कहते थे तुम क्यों यहाँ भटक रही हो, अरे तुम तो अच्छी खासी हो, अच्छे घर से हो, शादी क्यों नहीं करती हो, तुम्हारे तो अपने बच्चे हो जाएंगे। तो क्या मैंने उनकी बात सोच के शादी कर ली, प्रेम शुरू कर दिया करना? नहीं, मुझे पता था मुझे क्या करना है, क्योंकि मुझे उनका नहीं सुनना था, मुझे पता था मुझे क्या करना है।
बहुत अच्छे।
मैम, आपने अपने लेक्चर में कहा था कि मुझे सोसाइटी से या फिर हस्बैंड से किसी से भी कोई सपोर्ट नहीं मिला था, तो फिर जब आप ये काम करना शुरू किया तो आपको कैसे अकेले ही मतलब आपने ये सब किया, और जो उनको रखते हो कहाँ, कैसे कैसे उनको सब देखभाल अकेले ही करते हो, कैसे करते हो ये सब?
हाँ मैडम, पहले तो आपको ये बता दूं यहाँ बैठे श्रोताओं को भी कि मैं अविवाहित हूँ, हस्बैंड नाम का जंतु मेरे पास नहीं है।
<laughs> कहीं आपको लगा कि अगर शादी कर लूंगी तो उस बंधन में बंध जाऊंगी, उस वजह से फिर ये काम जो करना चाहती हूँ नहीं कर पाऊंगी, इसलिए शादी नहीं की, या कोई और कारण रहा?
मेरे दिल में एक बार भी नहीं आया कि मुझे शादी करनी है। और मैं कहती हूँ लोगों से, शादी और प्रेम की कोई उम्र नहीं है। आप सत्तर साल की उम्र में भी शादी कर सकते हैं, प्रेम कर सकते हैं, उसके लिए छूट है।
बिल्कुल
प्रेम और शादी कोई बंधन या कोई ऐसा नहीं है कि आपको बाधा डाल रहा है, पर क्योंकि भीतर से भावना ही नहीं थी कि शादी करनी है। अब लता जी की बहन है, उन्होंने तीन शादियां करी है, लता जी ने एक शादी भी नहीं करी, तो इसमें क्या करेंगे?
हाँ। <laughs>
मैम, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि हर काम में कुछ ना कुछ मुश्किलें आती हैं, तो आपके इतने सालों के सफ़र में आपका सबसे मुश्किल दौर क्या रहा?
मुश्किल तो जब होती है ना, जब मैं खुद, अ, जो है मानूं कि ये मुश्किल है। जब मैंने ही नहीं माना मुश्किल है तो फिर कैसे? जो महिलाएं आ रही हैं,
यस, वेरी गुड। मुश्किल तब है जब मुश्किल मानो तो, जब उसको मुश्किल माना ही नहीं या मुश्किल है ये जानते हुए भी उस रास्ते पे चले हैं तो मुश्किल रह नहीं जाती बाकी।
जी
मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप कभी किसी औरत को घर छोड़ने गए हो और उनके घर वालों ने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया हो?
सामाजिक प्रश्न है मैडम, ये आपने जो पूछा है, और भीतर ही भीतर अगर मैं भी बीस दिन घर से बाहर चली जाऊँ ना तो मुझे भी लोग बहुत कुछ बोलेंगे, मुझे भी शायद घर में ना लौटने दें।
हाँ,
हमारे समाज का ढांचा ही ऐसा है।
हाँ,
मैं कोई आज नहीं, मैं तो आज पैदा हुई हूँ, सीता को नहीं घुसने दिए तो हम और आप क्या चीज़ है। पर फिर भी, फिर भी मैं आपको इस प्रश्न का जवाब दूंगी।
बहुत।
आप कहते हैं ना कि उसको नहीं, जैसे मैंने पहला, अगर मैं इस समय यहाँ कथा सुनाने लगूं तो शायद आप सबकी आंखों में पानी आ जाए और यहाँ बाढ़ आ जाएगी आंसुओं की, पर मैं नहीं सुनाना चाहती। एक छोटी सी बात कहूंगी कि यहाँ पर जब भी मैं किसी महिला को छोड़ने गई तो उसमें से आधी महिलाओं को लोगों ने पहचानने से इनकार किया, पर उन महिलाओं को मैंने वहाँ सारे, अ, समाज के सामने और सब लोगों के सामने ये, अ, बताने की कोशिश करी कि ये महिला किस तरह मेरे पास रही। एक महि-, महिला मेरे पास सात महीने रही, उसके वहाँ से, अ, घर से मुझे कहा गया कि आप, अ, ये कहें कि ये महिला जो है मेरे पास एक साल से थी, क्योंकि अगर इसका पता चल गया कि ये सात महीने आपके पास है, बाकी महीनों के पूछेंगे कि ये कहाँ थी। अब आप सोचिए कि, अ, महिलाओं की क्या दशा है, जबकि उस ब-, अ, महिला के तीन साल का बच्चा था, एक चार साल की लड़की थी। क्या उस महिला को उसकी थोड़ी सी, अ, अ, वो डिस्टर्ब हो गई है, जो भी है, जिस भी कारण से वो बाहर थी, क्या उसे घर लौटने का हक नहीं है? जब कोई भी पुरुष कितने भी साल बाद आए तो औरतें रो रो कर सारा घर भर देती हैं और उनके पाँव को धो धो कर पीना शुरू कर देती हैं। तो क्या महिलाएं कहीं भी अगर किसी भी कारण से भटक गई तो घर लौटने का उनको, अ, घर, अ, इजाज़त नहीं है क्या?
ये वीणा जी, ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है, लेकिन ये बात सच्चाई है कि मनुष्य बाहर कितना भी रहे लेकिन महिला अगर एक दिन भी बाहर रह जाए तो उसके प्रश्न चिन्ह लगाता है समाज। ये दुर्घ-, दुर्भाग्य की बात है। लेकिन आज जो मेरे दर्शक जो घर बैठे हुए इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
जो सामने बैठे श्रोता, जो घर में, घर में बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं, जहाँ कहीं भी हैं, मैं सिर्फ यही कहूँगी, उनसे एक ही गुजारिश करूँगी कि अपने घर की महिलाओं की, बच्चियों की बात ज़रूर सुनें। आप उनको जेवर कपड़ा भले ही ना दें, पर उनके भावनाओं को ज़रूर सुनें और समझें, क्योंकि यही भावनाएं ऐसी हैं।
कि जब अगर आप सुन लेते हैं तो उन्हें लगता है कि कोई हमारा अपना है, हमारा साथ कोई देने वाला है। पर यही आधी अधूरी भावनाओं के साथ जब हम किसी बाहर वाले का सहारा लेते हैं तो वहीं पर दुर्घटनाएँ होती हैं। अगर कहना चाहिए कि अगर एक कहते हैं कि जब आग लगती है तो चाय के प्याले से भी बुझाया जा सकता है, पर जरा सी लापरवाही से कितनी दमकल की आ, आ जाए जो गाड़ियाँ, तब भी जो है आग पर काबू पाना कितना मुश्किल होता है। इसलिए आप जब शुरुआत में ही उन लोगों को अपने पास इतना नज़दीक रखेंगे तो हो सकता है कि उनके पास ये स्थिति आए ही ना। जिस तरह की महिलाएँ मेरे पास आती हैं, विशेष तौर से उनके बारे में कहूँगी, और बाकी जो घर में भी रहती हैं भीतर ही भीतर कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि हमारी बात सुनी नहीं जाती, तो उनकी बात को सुना जरूर जाए। और ये सुनने से एक बहुत बड़ा दुनिया का जो है आधा सच आप लोगों के सामने आएगा और आपको लगेगा कि हमने कितना कुछ मिस किया, कितना कुछ छोड़ दिया था ना सुनकर।
वीना जी, आप आज मेरे यहाँ शो पर आई, मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। मुझे पता है कि आप कई बार भावुक हो रही थी, लेकिन आपने अपने आप को कंट्रोल भी किया। आप you are a strong women, I admire you. Thank you very much. Thank you. Thank you. मुझे लगता है कि कभी-कभी देश और समाज, उसमें जो इस प्रकार के लोग हैं, इन्हीं से ही ये समाज में खुशहाली और खुशियों का कुछ पल सबको, परिवारों को देखने को मिलता है। ऐसे वीना जी के लिए बहुत बहुत एक बार फिर तालियां। तो अभी वापस अपने विषय पर चलते हैं कि प्लान करके ज़िंदगी को गुजारना या नहीं गुजारना, या जैसा आए वैसा चलने देना। तो मैं समझता हूँ कि एक बात गांठ ज़रूर बांध लीजिए, आप प्लान ज़रूर करिए, लेकिन प्रेजेंट में रहकर उस पर एक्ट करिए, उस प्लान को अचीव करने का प्रयास कीजिए। लेकिन यदि किसी कारण से वो प्लान आप अचीव करने में आपको बाधा आती है, कहीं फेल्योर आता है, तो उसको फेल्योर को स्वीकार मत करिए, फिर दोबारा करिए, तिबारा करिए। जब तक आप इस बात को दृढ़ता से नहीं लेंगे कि मुझे अपने प्लान पर कामयाब होना है, तो वो होगा कि आपको बड़ा डिप्रेशन भी आ सकता है, समस्या भी आ सकती है। और इसके साथ ही मैं आपको एक और ऐसे हमारे मेहमान से मिलाना चाहूँगा जो कि यंग एज में काफ़ी मुसीबतों के बाद भी और विश्व की पहली महिला बन गई हैं, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को नेपाल से भी और चाइना की तरफ से भी एवरेस्ट के ऊपर यात्रा करके पहुंची। एक बार फेल्योर भी मिला उनको, लेकिन फिर भी उनका डेटर नहीं हुआ and she kept at her pursuit. Let's meet Anita ji Kundu, mountaineer.
स्वागत है आपका अनीता जी। आप में से कितने लोग जानते हैं अनीता जी को? तो यहाँ तो आपको काफ़ी लोग जानते हैं।
सर एक्चुअली तो मैं कहूँगी कि हिंदुस्तान के हर कोने कोने में मेरे को लोग जानते हैं, लेकिन ये तो मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है।
वेरी गुड, हाँ बहुत अच्छा। तो आप बताएँगे कि क्योंकि आज हम ये चर्चा कर रहे थे कि प्लानिंग की जाए कि बिना प्लानिंग की के ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, आपने क्या प्लान किया था क्या अपने आप को कि माउंटेनियर बनना है, या कोई ऐसे ही एक्सीडेंटल कोई घटना हुई जिसकी वजह से आपने इसको चुना?
लाइफ में बिना प्लान के ठीक है कुछ लोग सक्सेस हो सकते हैं, लेकिन लाइफ में प्लान बहुत ज़रूरी है और बगैर प्लान के आप कामयाब नहीं हो सकते। तो सर सबसे पहले तो मैं बताती हूँ कि मैं एक किसान परिवार से संबंध रखती हूँ। छोटी सी थी मैं तब, मेरे पिता है थे वो बिल्कुल अनपढ़ थे, माता है वो अनपढ़ है, फैमिली में कोई भी पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन सब कुछ फैमिली में अच्छा चल रहा था और मैं भी गुरुकुल में पढ़ रही थी। तो जब मैं तेरह साल की थी तो अचानक सब कुछ अच्छा चलते हुए मेरे पिता की, मेरे पिताजी इस दुनिया में नहीं रहते हैं। और सबसे बड़ी मैं परिवार में थी, तो आप सोचिए कि एक बच्चा जो सबसे बड़ा है और उसकी उम्र तेरह साल है और पूरी फैमिली अनपढ़ है और पिता नहीं रहते, तो आप कैसा महसूस करेंगे। और कोई भी आर्थिक व्यवस्था जीरो नाम मतलब शून्य है, कोई व्यवस्था नहीं है। मेरे पिता का एक एक्सीडेंट में देहांत हुआ और मेरे पिताजी मेरे को बहुत अच्छी स्टार खिलाड़ी बनाना चाहते थे, उनका सपना था। उन्होंने उस तेरह साल में मेरे को इतने अच्छे विचार और संस्कार दिए और एक सबसे बड़ी खूबसूरत बात, एक सपना दिया कि बेटे कुछ अलग करना है, ये बहुत बड़ी बात है।
Very good,
और सबसे बड़ी बात बताती हूँ कि वो कोई प्रोफेसर नहीं थे, कोई इंजीनियर नहीं थे, कोई डॉक्टर नहीं थे, एक अनपढ़ किसान और उनके सपने आज से बीस साल पहले मेरे पापा मेरे को बताते थे। आप सोचिए।
very good, very good, very good. विचार तो जो अच्छे हैं वो तो पहले से ही रहे हैं। जब से देश आज़ाद हुआ, गांधी जी ने उस समय बताया, उससे पहले जितने लोगों ने जानें दी आज़ादी की लड़ाई लड़ने में, उन्होंने भी वही बातें की, आपके पापा ने भी वही बातें की, वही मोदी जी बात करते हैं, वही अगर अचीव नहीं कर पाए तो आगे भी वो बातें हम दोबारा सुनेंगे। लेकिन दुर्भाग्य ये भी है अनीता के इतना सब कुछ जानते हुए भी हम कभी-कभी इतनी हिम्मत नहीं करते हैं जैसे आपने की। तो इसलिए ये शो में हम प्रयास करते हैं कि आप जैसे लोगों को बुलाएँ जिससे लोगों को प्रेरणा मिले ताकि वो आगे काम करना शुरू करें।
बताइए।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप, और उसी स्टेप को मैं बताना चाहूँगी।
हम्म।
एकदम से पढ़ाई का भी बीच में छूट जाना, एकदम से मैं जो गेम कर रही थी, मैंने बॉक्सिंग की स्टार्टिंग की थी, तो एकदम से मेरा दोनों टाइम ग्राउंड पे छूट जाना, पूरे परिवार की जिम्मेवारी मेरे कंधों के ऊपर, मैं सबसे बड़ी हूँ परिवार के अंदर, ये मेरे दिमाग में कि कैसे होगा, मम्मी है वो भी अनपढ़ है, वो भी कोई रोज़गार नहीं कर सकती है, तो कैसे इस चीज़ को मैं मैनेज कर पाऊँगी। और मेरा गाँव है यहाँ से साठ किलोमीटर, पचास साठ किलोमीटर मेरा गाँव है उकलाना हल्के के अंदर, और लिंक रोड पे मेरा गांव है। एक सुबह छः बजे बस आती है, एक रात को शाम को सात बजे बस आती है, तो कैसे मैं मैनेज करूंगी? आप सोचिए ना, मैं हॉस्टल में रह सकती हूँ क्योंकि मेरी आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है, क्योंकि मेरे परिवार को कौन संभालेगा। तो ये सारी समस्याएं रहने के बावजूद भी मैंने अपने आप को मैनेज किया। कैसे मैनेज किया, कैसे मैं अपने स्कूल की व्यवस्था को बना सकती हूँ, कैसे मैं अपनी पढ़ाई को भी जारी रख सकती हूँ, कैसे मैं अपने घर के काम को, खेत के काम को और मम्मी के साथ हेल्प करना।
तो केवल आपको ये आपके पिताजी के जो लफ्ज थे वो आपको पूरी हिम्मत देते रहे, पूरी जगह रास्ता दिखाते रहे।
जी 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 बिल्कुल। जब भी मैं नेगेटिव होती थी तो मैं एक ही चीज़ सोचती थी, जितने भी महान व्यक्ति हुए हैं उनकी थोड़ी-थोड़ी जानकारी रखती हूँ कि भाई अगर उनकी परिस्थितियाँ देखती हूँ। अब आपका भी जीवन है सर, वो बिल्कुल आपने जीरो से उठ करके इतने बड़ा मुकाम हासिल किया है, तो ये भी एक बहुत बड़ी, तो वहाँ से एक मोटिवेशन मिलता, मिलता है। तो ऐसे मैं मोटिवेट हुई और मैंने अपने धीरे-धीरे अपने छोटे बहन भाइयों को भी, और आपको मैं सबसे बड़ी बात बताती हूँ लड़कियों के लिए, एक पिता नहीं है, बाप नहीं है, माँ अनपढ़ है, और उस गांव से आप तो एक शब्द भी यदि सुन लेंगे, जो बच्चा शहर में रहता है वो गांव का के व्यक्ति का एक थॉट भी यदि सुन लेगा जो वो बोलते हैं, और उनको भी इस कान से सुन करके इस कान से निकाल करके आगे बढ़ना और समाज के अंदर ये दिखाना, और पता नहीं आगे सक्सेस होंगे या ना होंगे, लेकिन लोग सक्सेस होने के बाद अलग बात करते हैं, पहले अलग बात करते हैं, और पहले हमें वो बात सुननी पड़ती है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए अनीता जी से आपके कोई प्रश्न हो तो बताइए।
मैम, जैसे आपने अपने बारे में बताया कि आपके पापा के बारे में एंड ऑल that, तो वो आपके सर्कमस्टेंसेस थे जो आपको इतनी पीक पे लेके गए, या फिर आपकी पहले तो बोल रहे थे बॉक्सिंग की प्लानिंग थी आपकी, then आपने माउंट एवरेस्ट, तो ये वो क्या था, आपकी प्लानिंग थी या सर्कमस्टेंसेस वहाँ तक लेके गए आपको?
ए, मेरी प्लानिंग एक अच्छा खिलाड़ी बनने की थी, तब तक मेरी माउंटेनिंग की नहीं थी। मैंने कॉलेज टाइम में ए, मैं गई हूँ माउंटेन में, जब मैं कॉलेज में आई तो मैंने माउंटेन का टूर किया है तो कॉलेज की तरफ से, तो मैंने देखा कि मैं भी पहाड़ चढ़ सकती हूँ, तो मैंने वो प्लान किया कि मैं अब मेरा बॉक्सिंग का टाइम तो निकल चुका है, लेकिन मैं एक अच्छी माउंटेनर बन सकती हूँ। तो मैंने वो माउंटेन का प्लान किया, और माउंटेन भी मेरे लिए इतना आसान नहीं था, क्योंकि माउंट एवरेस्ट के एक एक्सपीडिशन के लिए पच्चीस लाख रुपए लगते हैं, जो मेरे लिए बहुत इम्पॉसिबल था, पॉसिबल नहीं था, लेकिन पॉसिबल था। इस समाज में करने वाले चाहिए, सहयोग करने वाले आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे।
वो मिल जाती है। यस।
मेरा क्वेश्चन है, मतलब आपने प्लानिंग की या मैम आपने कि मतलब पहले खिलाड़ी की या मतलब फिर आपने माउंट एवरेस्ट किया किया, तो I want to become a motivational speaker, मेरा गोल या मतलब जो भी मेरा ड्रीम, मेरा सब कुछ यही है। उसके लिए मतलब खुद कामयाब होना ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर लोग बोलते हैं कि आप खुद कुछ कीजिए पहले, तभी लोग हमारी बात को सुनेंगे। क्या मैं इस लेवल पे भी रह के मतलब लोगों को मोटिवेट कर सकता हूँ या नहीं?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आपके अंदर एक मतलब अच्छे विचार हैं तो अपने विचार आप अच्छे से कॉन्फिडेंस से दे सकते हैं, लेकिन हमारी दुनिया जो हमारा माहौल है वो पहले करके दिखाना पड़ता है, तब लोग सुनते हैं।
<laughs> चलिए, तो अनीता जी आप इस शो पर आई, बहुत बहुत धन्यवाद और भगवान करे आप आगे बढ़ें। मेरी सब बहुत शुभकामनाएं आपके साथ। और एक प्रकार से अगर आपको बुरा ना लगे तो ये भी कहूँगा आशीर्वाद भी मेरा आपके साथ है।
Thank you sir, thank you.
All the best. तो चलिए अब आज की बात को समाप्त करने से पहले दो बातें कहूँगा कि प्लान ज़रूर करिए, छोटा प्लान करिए, छोटे को अचीव करें, उससे आगे का प्लान करिए। अगर कामयाबी नहीं मिलती है कहीं पे तो दो तरीके की स्वीकार्यता होती है, एक्सेप्टेंस होती है। एक ये कि रिकग्नाइज करना कि यस मुझे कामयाबी अभी नहीं मिली है, लेकिन दूसरा उसको फेलियर को एक्सेप्ट करके बैठना नहीं है। अभी फेलियर नहीं है मेरे पास, मुझे रिकग्नाइज करना चाहिए कि मेरे कहाँ कमी रही, कहाँ ठीक हुआ, उसको आगे ठीक करना और आगे फिर बढ़ना। आ, यही आज का एक मैसेज है। और आपको आज अनीता जैसे आपको मोटिवेशनल पर्सन मिले, वीना जी मिली, देखिए आप उन्होंने क्या-क्या ज़िंदगी में कैसे अचीव किया है, उसका कहीं पे डिप्रेशन नाम की चीज़ कभी आनी नहीं चाहिए। अगर आप स्वीकार कर लेंगे अपनी कमी को और उसको ठीक करेंगे तो आगे बढ़ेंगे। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत।
जर तुम्हाला डॉ. सुभाष चंद्रा शोमध्ये सहभागी होण्याची इच्छा असेल तर आम्हाला एस एम एस करा डी एस सी स्पेस द्या तुमचं नाव टाईप करा आणि पाठवा पाच सात पाच सात पाचवर. तुम्ही ईमेलही करू शकता D S C at Zee media dot Essel group dot कॉमवर.